तखदगड कस्बे के रास्ट्रीय राजमार्ग 325 पर जाल और बॉर्डर पर गुर्वार अल सुभा 5 बजे एक मिनी ट्रक में अचानक आग लग गए आग लगने से मिनी ट्रक जल कर खाक हो गए मिनी ट्रक में राई भरी होई थी गटना की सुचना मिलते ही दमकल की गाड़ी मौके पर पहुँच कर आग पर काबू पाया सुचना की बाद पाली का उपाद्यक्ष मनोज नमाज सहेत कई जन प्रतिनिधी मौके पर पहुँचे मौके पर चालक ने ट्रक से कूत कर जान बचाए गटना आहोर ताना शेत्र की है गटना के बाद तखदगड़ पुलिस मौके पर पहुँची थी टाइम एट राजस्थान के लिए ब्यूरो रिपोर्ट मैं हो सीपा वर्मा और आप देख रहे हैं चाई एट राजस्थान टाइम एट राजस्थान आपका अपना चैनल है अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसके साथ ही चैनल को लाइक फॉलो और शेयर करना बिल्कुल न भूले हमें इंतजार रहता है आपके कमेंस का तकतगर कस्बे के रास्ट्री राजमार्क 325 पर जाल और बॉर्डर पर गुरवार अल सुबह पांच बजे एक मिनी ट्रक में अचानक आग लग गए आग लगने से मिनी ट्रक जल कर खाक हो गए मिनी ट्रक में राई भरी होई थी गटना की सुचना मिलते ही दमकल की मौके पर पहुंच कर आग पर काबू पाया सुचना के बाद पालिका उपाद्यक्ष मनोज नमाज सहेत कई जन प्रतिनिदी मौके पर पहुंचे मौके पर चालक ने ट्रक से कूत कर जान बचाई घटना आहोर थाना शेत्र की है घटना के बाद तख़त गड़ पुलिस मौ मौके सब्सक्राइब करने इसके साथ ही चैनल को लाइक फॉलो और शेयर करना फिल्कुल ना भूले हमें इंतजार रहता है आपके कमेंस कर तख़त गड़ कस्बे के रास्ट्री ये राजमार्क 355 पर जाल और बॉर्डर पर गुरवार अल सुभा पांच बजे एक मिनी ट् ट्रक जलकर खाक हो गई मीनी ट्रक में राई भरी होई थी गटना के सुचना मिलते ही दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंच कर आग पर काबू पाया सुचना के बाद पाली का उपाध्यक्ष मनोज नमाज सहेत कई जन प्रतिनिधी मौके पर पहुंचे मौके पर चालक ने ट्रक से कूत कर जान बचाई गटना आहोर थाना शेत्र की है गटना के बाद तख़त गड़ पुलिस मौके पर पहुंची थी टाइम एट राजस्थान के लिए ब्यूरो रिपोर्ट मैं हुसी पर बर्मा और आप देख रहे हैं चाईट राजस्थान अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना फिल्कुल न भूले है हमें इंतजार रहता है आपके कमेंस का तकदगर कस्बे के रास्थ्री ए राजमार्क 325 पर जाल और बॉर्डर पर गुरवार अल सुभा पांच बजे एक मिनी ट्रक में अचानक आग लग गए आग लगने से मिनी ट्रक जल कर खाक हो गए मिनी ट्रक में राई भरी होई थी गटना के सुचना मिलते ही दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंच कर आग पर काबू पाया सुचना के बाद पाली का उपाध्यक्ष मनोज नमाज सहेत कई जन प्रतिनिधी मौके पर पहुंचे मौके पर चालक ने ट्रक से कूत कर जान बचाए गटना आहोर थाना शेत्र की है गटना के बाद तख़त गड़ पुलिस मौके पर पहुंची थी टाइम एट राजस्थान के लिए ब्यूरो रिपोर्ट